हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी। मैं Priyanka अपने channel Indian flavours by Priyanka में आप, आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो आज मैंने एक रेसिपी बनाई है जिसको आप वेट लॉस अपने रेसिपी में भी शामिल कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी है, बहुत जल्दी फटाफट से बन जाती है और बहुत ही टेस्टी रेसिपी है। तो आज मैंने बनाई है पनीर की भुर्जी, जो कि बिल्कुल ढाबा स्टाइल है, बहुत ही टेस्टी बनी थी दोस्तों। तो आप अपने हिसाब से इसमें ऑयल कम ज़्यादा करके अपने weight loss recipe में भी शामिल इसको कर सकते हैं। बना के खाइए, बच्चों को खिलाइए, बहुत ही पसंद आती है। तो इसके लिए मैंने क्या क्या लिया था आइए देख लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई ले ली है। मैंने यहाँ पे लोहे की कढ़ाई का यूज़ किया था जिसमें बहुत ही अच्छा बनता है। तो आप नॉन स्टिक या लोहा कोई भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने सरसों के तेल का यूज़ किया था, आप रिफाइंड ऑयल, देसी घी कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर सरसों के तेल में जीरा डाल दिया है। जीरा गर्म होने के बाद मैंने दो बड़े बड़े प्याज और चार पांच हरी मिर्च डाल दी है। मैं थोड़ा सा तीखा बना रही हूँ, चटपटा, इसलिए मैंने हरी मिर्च ज़्यादा डाली है। आप अपने अनुसार जो है यहाँ पर मिर्च को डाल सकते हैं। और यहाँ पर एक बड़ा सा टमाटर और थोड़ी सी एक इंच अदरक मैंने छोटे छोटे पीस में कर ली थी और यहाँ पर मैंने इनको भूनना स्टार्ट किया। अब टमाटर डाला है तो नमक तो डालना ज़रूरी है यहाँ पर, जिससे ये जल्दी से पक जाए और प्याज भी जल्दी से भुन जाए। तो मैंने यहाँ पर नमक डाल दिया है, अपने स्वाद के अनुसार आप नमक डालेंगे। तो मैंने यहाँ पे डेढ़ चम्मच करीब नमक डाल दिया है और इसको मैं भूनना स्टार्ट कर दूंगी। लगभग एक से दो मिनट भूनने के बाद ये देखिए इसने तेल छोड़ दिया है अच्छे से। अब यहाँ पे कुछ बेसिक मसाले, धनिया, हल्दी, थोड़ा सा ये मीट मसाला मैंने डाला है और ये कश्मीरी लाल मिर्च, थोड़ा सा कुटी लाल मिर्च। मिर्च आप अपने अनुसार डालिएगा, कम ज़्यादा जैसे खाते हैं आप। और कश्मीरी लाल मिर्च मैंने सिर्फ कलर के लिए यहाँ पर यूज़ किया है। और ये देखिए मसाले पर डाला मैंने और यहाँ पर इसने तेल छोड़ दिया है। दोस्तों मेरी रेसिपी अगर आपको पसंद आएगी, लाइक शेयर कमेंट करना नहीं भूलिएगा, सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा। और यहाँ पर 300 ग्राम पनीर को मैंने अच्छे से पूरा मैश कर लिया था, आप ग्रेट भी कर सकते हैं। और डाल दिया मैंने इसमें। थोड़ा सा भूनने के बाद थोड़ा सा गरम मसाला मैंने डाल दिया और भूनने के बाद यहाँ पर कसूरी मेथी ऐड कर दी। कसूरी मेथी का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है दोस्तों, ज़रूर डालिएगा। और ये देखिए दो मिनट अलट पलट कर भूनने के बाद यहाँ पर इसने तेल अच्छे से छोड़ दिया है। और ये देखिए बन के तैयार हो गई है हमारी पनीर भुर्जी। बहुत ही टेस्टी बनी थी दोस्तों, बिल्कुल ढाबा स्टाइल मैंने बनाई है। इसको आप सिंपल रोटी के साथ या फिर लच्छा पराठा, दाल चावल किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। बहुत अच्छी रेसिपी है और फटाफट से बन जाती है। कोई भी मेहमान आए, कुछ भी बनाना हो जल्दी जल्दी में आप ये टिफ़िन के लिए अपने बच्चों के लिए भी बना सकते हैं। दोस्तों कैसी लगी मेरी रेसिपी ज़रूर बताइएगा कमेंट में, और कहाँ से आप मेरी रेसिपी देख रहे हैं। देखिए दोस्तों कितनी लाजवाब दिख रही है और खाने में भी बहुत ही लाजवाब थी। तो एक बार बनाइएगा और ज़रूर कमेंट करके बताइएगा।